मित्रों, स्वागत है आपका MP Patwari आपकी बारी चैनल में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। आज की क्लास में हम स्टडी करेंगे सॉफ्टवेयर के बारे में, उसके प्रकार के बारे में, types of software, system software, application software, utility software. तो चलिए देख लेते हैं आज के कंप्यूटर खजाने में क्या-क्या है, ये सब हम स्टडी करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर जो होता है collection of data, instruction and program होता है। प्रोग्राम क्या होता है दोस्तों? प्रोग्राम जो होता है वो कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है और बहुत सारे इंस्ट्रक्शन को मिला के हमारा प्रोग्राम बनता है और बहुत सारे प्रोग्राम्स को मिला के हमारा एक सॉफ्टवेयर बनता है। तो सॉफ्टवेयर क्या है दोस्तों? प्रोग्राम नियमों, क्रियाओं का वह समूह है जो कंप्यूटर सिस्टम के कार्यों को नियंत्रित करता है तथा कंप्यूटर के विभिन्न हार्डवेयर के बीच समन्वय स्थापित करता है दोस्तों, ताकि किसी विशेष कार्य को पूरा किया जा सके। तो सिंपल वे में हम कह सकते हैं कि सॉफ्टवेयर वह निर्देश है जो हार्डवेयर से निर्धारित कार्य कराने के लिए उसे दिए जाते हैं। सभी सॉफ्टवेयर का एक बेसिक लॉजिक होता है दोस्तों, इनपुट प्रोसेस आउटपुट। जो भी इनपुट दिया जाता है कोडिंग के फॉर्म में, इंस्ट्रक्शन के फॉर्म में, कंप्यूटर का सीपीयू उसे प्रोसेस करता है। जब उसे वो प्रोसेस कर रहा होता है उसे हम बोलते हैं रन या एग्जीक्यूट, रन या एग्जीक्यूट। सॉफ्टवेयर वेरिएबल पार्ट होता है दोस्तों कंप्यूटर का, हार्डवेयर इनवेरिएबल पार्ट होता है दोस्तों। यदि हार्डवेयर को आप इंजन बोलोगे दोस्तों तो सॉफ्टवेयर उसका ईंधन है। हार्डवेयर इंजन है तो सॉफ्टवेयर उसका ईंधन है। इंस्ट्रक्शन कोड क्या होते हैं दोस्तों? इंस्ट्रक्शन कोड डिफरेंट लैंग्वेज में रिटर्न होते हैं, अलग-अलग लैंग्वेज होती है। लैंग्वेज की एक क्लास हमने ले ली है तो प्ले स्टोर में जाके आप एक बार उसे वॉच कर लीजिए, बहुत डिटेल में हमने डिस्कस किया है। अब देखते हैं सॉफ्टवेयर के प्रकार, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। तो तीन प्रकार के मुख्य सॉफ्टवेयर होते हैं दोस्तों। सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है। तो यहाँ पर एक डायग्राम बना हुआ है, hardware, system software, application software और यूजर, उपयोगकर्ता। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या करता है दोस्तों? सिस्टम सॉफ्टवेयर एक तरफ आपका कंप्यूटर के हार्डवेयर से जुड़ा होता है। देखिए सिस्टम सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के हार्डवेयर से जुड़ा हुआ है और एक तरफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से जुड़ा होता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के लिए एक पृष्ठभूमि तैयार करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या करता है दोस्तों? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के लिए एक विशेष पृष्ठभूमि तैयार करता है और उपयोगकर्ता एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच मीडिएटर का काम करता है, मध्यस्थ का काम करता है। देखिए ना, हार्डवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और यूजर, इनके बीच में ये सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या कर रहा है? मध्यस्थ का काम कर रहा है, मीडिएटर का काम कर रहा है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा सॉफ्टवेयर। अब सॉफ्टवेयर को हम थोड़ा सा डिटेल्ड क्लासिफिकेशन देखेंगे दोस्तों। तो हमने जैसा देखा सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है हमारा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है। तो हम सिस्टम सॉफ्टवेयर को अब थोड़ा सा देख लेते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर में ऑपरेटिंग सिस्टम आता है और लैंग्वेज ट्रांसलेटर आता है। मुख्य रूप से सिस्टम सॉफ्टवेयर को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, ऑपरेटिंग सिस्टम और लैंग्वेज ट्रांसलेटर। ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण कौन कौन से हैं दोस्तों? विंडोज है, यूनिक्स है, लाइनक्स है, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है। और लैंग्वेज ट्रांसलेटर होते हैं आपके compiler, assembler, interpreter. Application software देख लेते हैं दोस्तों, जो एप्लीकेशन के लिए यूज किए जाते हैं, word processor, spreadsheet, database, accounting, page maker, Corel Draw, graphic software, CAD software, desktop public public desktop publishing software, DTP बोला जाता है दोस्तों। इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है डीटीपी का, कि डीटीपी का फुल फॉर्म क्या है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग। कैड का फुल फॉर्म होता है दोस्तों, कैड का computer aided design. Utility software देख लेते हैं दोस्तों, antivirus, backup program, file manager, disk formatting, disk fragmentation, data compression utility, disk cleanup, ये आपके यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं दोस्तों। तो चलिए एक एक करके हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम आता है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है दोस्तों? एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम को देख लेते हैं क्या होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्रामों का वह समूह है जो कंप्यूटर सिस्टम तथा उसके विभिन्न संसाधनों के कार्यों को नियंत्रित करता है तथा हार्डवेयर एप्लीकेशन, सॉफ्टवेयर और उपयोग, उपयोगकर्ता के बीच संबंध स्थापित करता है दोस्तों। ऑपरेटिंग सिस्टम के बिना हार्डवेयर किसी एप्लीकेशन प्रोग्राम को क्रियान्वित नहीं कर सकता। अधिकांश ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कुछ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे video player, web browser, calculator आज पहले से ही इनबिल्ट होते हैं। तो यहाँ पर इसके ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण दोस्तों विंडोज़ के बारे में देख लेते हैं दोस्तों। विंडोज़ क्या, सबसे पहले दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ने एम एस डॉस करके ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया था, जिसे हम बोलते थे माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। उन्नीस सौ इक्यासी में माइक्रोसॉफ्ट और आई बी एम कंपनी के द्वारा एक बनाया गया था आपका M S DOS. M S DOS कैसा सॉफ्टवेयर था दोस्तों? ये सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम था। इसकी कमियों को दूर करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने विंडोज, विंडोज नाम का ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च किया, जिसे 1990 में विंडोज़ ने लॉन्च किया, विंडोज़ 3.0 वर्जन। और इसके बाद कुछ संशोधित संस्करण समय-समय पर जारी किए गए, जैसे Windows 95, Windows 98, Windows Millennium, Windows XP, Windows 7, Windows 10 इत्यादि। तो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो था ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर आधारित था दोस्तों। यह multitasking single user operating system था। यह ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड सॉफ्टवेयर था दोस्तों। यदि यूनिक्स की बात करें दोस्तों तो यूनिक्स क्या है आपका? यूनिक्स एक बहुउपयोगकर्ता टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है। इसका विकास 1970 में बेल लैबोरेटरीज के केन थॉम्पसन तथा डेनिस रिची ने किया था। यह नेटवर्क तथा संचार के लिए बनाया गया पहला सॉफ्टवेयर था दोस्तों। लिन-, Unix high level language C पे लिखा गया पहला ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि Unix high level language C language में लिखा गया पहला ऑपरेटिंग सिस्टम आपका यूनिक्स था। इसका प्रयोग मुख्यतः वेब सर्वर के लिए किया, किया जाता है दोस्तों। चलिए बात करते हैं लाइनक्स की या लिनक्स की। तो Linux operating system personal computer के लिए बनाया गया multi user, multitasking, multi processing software है। यह मुफ्त में उपलब्ध ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। पूछा जाता है क्वेश्चन कि ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है दोस्तों, तो लिनक्स जो होता है आपका, ये क्या होता है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है। लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का विकास लिनस टोरवाल्ड्स ने उन्नीस सौ बावन में किया था दोस्तों। यह एक बत्तीस बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है। लिनक्स का जो पहचान चिन्ह है मस्कट है, टक्स नामक पेंगुइन है दोस्तों। लिनक्स के बाद दोस्तों देखते हैं एंड्रॉयड। एंड्रॉयड भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, बट ये ऑपरेटिंग सिस्टम मोबाइल यूजर्स के लिए बनाया गया। मोबाइल में चलने वाला जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है दोस्तों वो एंड्रॉयड होता है। लैंग्वेज ट्रांसलेटर की बात करते हैं, ये भी सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। तीन प्रकार के लैंग्वेज ट्रांसलेटर होते हैं जो हाई लेवल लैंग्वेज या असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं। तो देख लेते हैं कंपाइलर, असेंबलर, इंटरप्रेटर, एक एक करके थोड़ा थोड़ा इनके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। कंपाइलर क्या होता है दोस्तों, यह एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर सॉफ्टवेयर है जो हाई लेवल लैंग्वेज उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है दोस्तों। और यह प्रत्येक उच्च स्तरीय भाषा के लिए अलग-अलग कंपाइलर सॉफ्टवेयर होता है दोस्तों। कंपाइलर पूरे सोर्स प्रोग्राम या सोर्स कोड को बदल कर उसे मेमोरी में स्टोर करता है और उसे क्रियान्वित नहीं करता है दोस्तों। मतलब ये एक साथ जो है पूरे प्रोग्राम को कन्वर्ट कर देता है। असेंबलर की बात करते हैं दोस्तों। असेंबलर जो होता है ये भी एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो असेंबली भाषा को, जो कि निम्न स्तरीय भाषा है, को मशीनी भाषा में क्या करता है, कन्वर्ट करता है दोस्तों। और अलग-अलग, अ, कंप्यूटर के लिए हार्डवेयर प्रोसेसर के पर निर्भर करता है और असेंबलर अलग-अलग होता है अलग-अलग कंप्यूटर मशीन के लिए। इंटरप्रेटर की बात करते हैं दोस्तों। कंपाइलर की तरह इंटरप्रेटर भी एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर सॉफ्टवेयर है। Interpreter software high level language में तैयार किए गए प्रोग्राम को मशीनी भाषा में परिवर्तित कर उसे क्रियान्वित करता है, रन करता है, एग्जीक्यूट करता है। इंटरप्रेटर उच्च स्तरीय भाषा में तैयार किए गए प्रोग्राम के प्रत्येक लाइन को एक एक करके मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है, लाइन बाय लाइन ये कन्वर्ट करता है। तो कंपाइलर और इंटरप्रेटर में बेसिक डिफरेंस है, कंपाइलर एक साथ सभी पूरे को कंपाइल कर देता है और इंटरप्रेटर वन बाई वन जो है तो उसको क्या है, कन्वर्ट करता है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो होते हैं दोस्तों उसके उदाहरण है word processor, spreadsheet, database, accounting, page maker, Corel Draw, graphic software, CAD software और डेस्कटॉप पब्लिशिंग डीटीपी सॉफ्टवेयर। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होते हैं दोस्तों, यह प्रोग्राम का समूह होता है जो किसी विशिष्ट कार्य के लिए तैयार किए जाते हैं।
संस्थान, व्यक्ति या कार्य को देखकर आवश्यकता अनुसार इस सॉफ्टवेयर का विकास किया जाता है दोस्तों। यह सिस्टम सॉफ्टवेयर तथा उपयोगकर्ता के बीच में समन्वय स्थापित करता है। तो चलिए देख लेते हैं वर्ड प्रोसेसर क्या होता है दोस्तों। वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर जो होता है, यह सॉफ्टवेयर कंप्यूटर द्वारा टेस्ट, दस्तावेज, पत्र, रिपोर्ट, पुस्तकें तैयार करने के लिए, उनमें एडिट करने के लिए, उसके रूप और आकार में परिवर्तन, फॉर्मेट करने के लिए, व्याकरण और स्पेलिंग चेक करने के लिए, प्रिंट करने के लिए प्रयोग किया जाता है दोस्तों। यह सॉफ्टवेयर कंप्यूटर को टाइपराइटर के विकल्प विकल्प के रूप में प्रस्तुत करने के अलावा कुछ अन्य सुविधाएँ भी प्रदान करता है। वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में गलतियों में सुधार करना आसान होता है दोस्तों। चलिए बात करते हैं स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर की। यह मुख्यतः स्टैटिकल डाटा के लिए उपयोग किया जाता है, जिसमें रो कॉलम होते हैं और इसमें ग्राफ और चार्ट बनाने की भी सुविधा होती है। इसका प्रयोग मुख्यतः बैंकों और व्यापारिक प्रतिष्ठानों में लेजर बनाने में किया जाता है दोस्तों। चलिए बात करते हैं दोस्तों डेटाबेस। तो डेटाबेस सॉफ्टवेयर का प्रयोग डाटा को स्टोर करने, संशोधन करने और उसका वर्गीकरण करने के लिए डाटाबेस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है। इसका एग्जाम्पल आपका क्या है, एम एस एक्सेस है। अकाउंटिंग की बात करें दोस्तों तो अकाउंटिंग इसके द्वारा विभिन्न वित्तीय लेखांकन, फाइनेंशियल अकाउंटिंग, व्यापारिक लेन देन तथा सामान प्रबंधन को सरल बनाया जाता है। टैली भारत में बना एक लोकप्रिय अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है। क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, जो टैली है, टैली भारत में बना एक लोकप्रिय अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है। पेज मेकर की बात करते हैं दोस्तों, पेज मेकर और कोरल ड्रा जो होता है आपका पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर होता है। ये दोनों आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं और डेस्कटॉप पब्लिकेशन में आपका उपयोग किया जाता है। ग्राफिक सॉफ्टवेयर की बात करें दोस्तों तो ग्राफिक सॉफ्टवेयर में कंप्यूटर द्वारा ग्राफ, चित्र और रेखा चित्र आदि का निर्माण और तथा संशोधन और प्रिंट किया जाता है। एडोब फोटोशॉप और एक लोकप्रिय ग्राफिक सॉफ्टवेयर है। एडोब फोटोशॉप आपका क्या है, एक ग्राफिक सॉफ्टवेयर है जो कि एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। कैड सॉफ्टवेयर की बात करें दोस्तों तो कैड सॉफ्टवेयर में इसमें कंप्यूटर द्वारा इंजीनियरिंग और वैज्ञानिक डिजाइन तैयार करने, उसमें संशोधन करने तथा निर्माण की प्रक्रिया को समझाने का कार्य किया जाता है। ऑटो कैड तथा ऑटो डेस्क कैड सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं। कैड सॉफ्टवेयर के उदाहरण कौन कौन से हैं दोस्तों, ऑटो कैड एंड ऑटो डेस्क आपके सॉफ्टवेयर कैड सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं। डेस्कटॉप पब्लिकेशन डीटीपी, डीटीपी का फुल फॉर्म पूछा जाता है, डेस्कटॉप पब्लिश की पब्लिशिंग। तो इसमें कंप्यूटर और उसके सहयोगी उपकरणों का प्रकाशन के कार्य में व्यवहार किया जाता है। कुछ लोकप्रिय डीटीपी सॉफ्टवेयर आपके कौन कौन से हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर है, पेज मेकर, कोरल ड्रा, वेंचुरा, ये हैं। चलिए दोस्तों यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की बात करते हैं। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंतर्गत हमारा एंटीवायरस आता है, बैकअप प्रोग्राम आता है, फाइल मैनेजर आता है, disk formatting, disk fragmentation, data compression utility, disk cleanup. तो चलिए हम बात करते हैं एंटीवायरस एंटीवायरस सॉफ्टवेयर की। तो एंटीवायरस एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। जब सही प्रोग्राम को हम चलाते हैं तो उसमें एक छोटा प्रोग्राम या अनुदेश कमांड्स होता है जो आपके सिस्टम को ख़राब कर देता है, तो उसे हम वायरस कहते हैं। वायरस आपका क्या है कि जब भी आप किसी भी प्रोग्राम को रन करेंगे कंप्यूटर में या कंप्यूटर को चालू करेंगे तो उसको दिक्कत करेगा, कुछ खराबी उत्पन्न करेगा वायरस। इसको दूर करने के लिए, वायरस को निष्क्रिय करने के लिए तैयार किए गए सॉफ्टवेयर को, प्रोग्राम को एंटीवायरस यूटिलिटी प्रोग्राम कहा जाता है दोस्तों। बैकअप प्रोग्राम की बात करते हैं दोस्तों, ये भी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। तो बैकअप प्रोग्राम क्या होता है, कंप्यूटर में लगे मेमोरी डिस्क के क्षतिग्रस्त हो जाने पर डाटा नष्ट होने का डर बना रहता है। इसे बचाने के लिए डाटा डाटा को कंप्यूटर से अलग किसी मेमोरी डिस्क पर स्टोर किया जाता है, इसे बैकअप यूटिलिटी प्रोग्राम कहते हैं। फाइल मैनेजर की बात करते हैं दोस्तों, तो फाइल मैनेजर एक स्थान पर रखे गए सूचनाओं तथा डाटा का संग्रह है। कंप्यूटर सिस्टम में फाइल कहलाता है। कंप्यूटर मेमोरी में किसी भी सूचना को फाइल में ही स्टोर किया जाता है। एक या अधिक फाइलों को एक स्थान पर एक फोल्डर में स्टोर किया जा सकता है। फाइल तथा फोल्डर के प्रबंधन के लिए निर्मित सॉफ्टवेयर को फाइल मैनेजर सॉफ्टवेयर बोलते हैं दोस्तों। चलिए बात करते हैं disk formatting software. Disk formatting software के द्वारा दोस्तों, डिस्क फॉर्मेटिंग सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो डिस्क फॉर्मेटिंग सॉफ्टवेयर के द्वारा नए मेमोरी डिस्क जैसे कि फ्लॉपी, हार्ड डिस्क या ऑप्टिकल डिस्क को प्रयोग से पहले ऑपरेटिंग सिस्टम के अनुकूल बनाया जाता है। इसमें सर्वप्रथम स्टोरेज डिवाइस के सभी सेक्टर की जांच की जाती है, ख़राब सेक्टर सेक्टर की पहचान की जाती है और ख़राब सेक्टर की पहचान जब हो जाती है तो ख़राब सेक्टर के बाद डिस्क का एड्रेस टेबल तैयार किया जाता है। फॉर्मेटिंग द्वारा डिस्क को दो या अधिक भागों में बांटा जा सकता है, जिसे डिस्क पार्टीशन बोलते हैं। डिस्क पार्टीशन क्या होता है दोस्तों? फॉर्मेटिंग के द्वारा डिस्क को दो या अधिक भागों में बांटा जाना डिस्क पार्टीशन कहलाता है। फॉर्मेटिंग के दौरान डिस्क पर पहले से मौजूद डाटा को मिटाया नहीं जाता दोस्तों। अब बात करते हैं हम डिस्क फॉर्मेटेशन। डिस्क फॉर्मेटेशन में क्या होता है दोस्तों? यह भी एक यूटिलिटी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। जब किसी फाइल को डिस्क पर स्टोर किया जाता है तो कंप्यूटर सबसे पहले प्राप्त होने वाली खाली जगह पर उसे स्टोर कर देता है। इस प्रकार बार बार उपयोग से डिस्क के विभिन्न टुकड़ों में बढ़ जाती है और इसे पढ़ने की गति धीमी हो जाती है। इसे ठीक करने के लिए डिस्क डीफ्रैगमेंटेशन प्रोग्राम चलाया जाता है, जो सभी फाइलों को पुनः व्यवस्थित करता है। इसमें डिस्क की गति तीव्र होती है। यह स्टोर किए गए विभिन्न फाइलों के बीच स्थित खाली स्थान को व्यवस्थित कर मेमोरी प्रबंधन को बेहतर बनाता है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डाटा कंप्रेशन यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की। तो डाटा कंप्रेशन भी आपका आपका यूटिलिटी प्रोग्राम है। इस यूटिलिटी प्रोग्राम का उपयोग फाइल के आकार को छोटा करने के लिए किया जाता है ताकि वह मेमोरी में कम जगह ले तथा उसे नेटवर्क पर कम समय में स्थानांतरित ट्रांसफ़र किया जा सके। कंप्रेस्ड फाइल को पुनः खोलने के लिए डीकम्प्रेशन सॉफ्टवेयर की उपयोग जरूरत पड़ती है दोस्तों। बात करते हैं डिस्क क्लीनअप सॉफ्टवेयर की। तो डिस्क क्लीनअप सॉफ्टवेयर में इसके द्वारा मेमोरी डिस्क की अशुद्धियों तथा अनावश्यक प्रोग्राम व डाटा हटाकर उसकी क्षमता में वृद्धि की जाती है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट फिर से आप देख लीजिए एक बार सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर अलग अलग इंडिविजुअल देख लेते हैं। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा, डिवाइस ड्राइवर आएगा, फर्मवेयर आएगा, लैंग्वेज ट्रांसलेटर आएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम हमने अभी डिस्कस किया, M S Windows, Android, Mac operating system, iOS, ये एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स ये फ्री सोर्स आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, यूनिक्स इसमें सी लैंग्वेज के द्वारा लिखा गया पहला ऑपरेटिंग सिस्टम यूनिक्स था। डिवाइस ड्राइवर भी जो होते हैं आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, तो operating system, device driver, firmware और लैंग्वेज ट्रांसलेटर ये आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं। और इनके एग्जाम्पल भी देके पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है या कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है। तो डिवाइस ड्राइवर के अंदर बायोस ड्राइवर आता है, डिस्प्ले ड्राइवर, जितने प्रकार के भी ड्राइवर होंगे, sound card driver, video card driver, USB driver, printer driver, ROM driver. Firmware देख लेते हैं दोस्तों, firmware BIOS, embedded system, computer peripherals, UEFI. BIOS का फुल फॉर्म पूछा जाता है दोस्तों, basic input output system, basic input output system. Language translator हमने देखा, इंटरप्रेटर, कंपाइलर, असेंबलर। चलिए अब बात करते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो कौन कौन से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, सिंपल सा आपको क्वेश्चन दिया रहता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है और आप यदि जानते हैं तो अच्छे से आंसर कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं। वर्ड प्रोसेसर आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, डाटाबेस सॉफ्टवेयर भी आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। जितने प्रकार के मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर होते हैं वो भी आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं। ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर भी आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं और ब्रेव ब्राउजर भी आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। तो वर्ड प्रोसेसर के एग्जांपल कौन कौन से हैं दोस्तों, एम एस वर्ड जो कि हमने क्लास ले चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे चार से पाँच क्वेश्चन आपके पटवारी एग्जाम में पूछा जाता है वर्ड प्रोसेसर में, बस M S Word. Open Office Writer भी आपका वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है, गूगल डॉक्स भी, Corel Word Perfect, A B Word, ये आपके वर्ड प्रोसेसर के एग्जाम्पल है। तो एक बार आप इनको एक दो बार रिवाइज कर लीजिए तो आपको ध्यान रहेगा, ऑप्शन देख के आपको क्लियर कर जाएगा। डाटाबेस सॉफ्टवेयर की बात करें तो एम एस एक्सेस आपका जो है तो डाटाबेस सॉफ्टवेयर है, माई एस क्यू एल भी डाटाबेस सॉफ्टवेयर है, डी बेस भी आपका डी बी एम एस है, क्लिपर और फाइल मेकर, ये आपके सभी डाटाबेस सॉफ्टवेयर के एग्जांपल हैं। मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर की बात करें तो V L C, Picasa, Adobe Photoshop, Windows Media Player और इंकस्केप आपकी ये मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर के एग्जांपल है। ग्राफिक सॉफ्टवेयर की बात करें दोस्तों तो G I M P, M S Paint, Corel Draw, Blender, Autodesk Maya, ये आपके ग्राफिक सॉफ्टवेयर के एग्जांपल है जो कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ब्रेव ब्राउजर की बात करें दोस्तों तो Google Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge, Internet Explorer, Safari, Netscape Navigator, ये आपके ब्रेव ब्राउजर के एग्जाम्पल हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों आज की क्लास ख़त्म होती है। यदि आपको डिटेल में इसमें आपको क्लास चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम पे और टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम पे, तो डिटेल में भी हम क्लास ले लेंगे। यदि आपको चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। Thank you. Next class जल्दी आएगी।